अच्छा सर, बड़ा एक्शन हो गया अमेरिका में, चार दिन से गिर रहे थे, हमें लग रहा था और सुस्ती बन सकती है, अच्छा रिवर्सल आ गया, ये कुछ दिखा खास?
दो चीजें हैं दीप, एक तो अमेरिकी बाजार जो हम बात कर रहे थे इकतीस हजार सात सौ आठ सौ के आसपास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, शुक्रवार को लगभग लगभग उन लेवल के आसपास से घूमा है, निचले स्तरों से चार सौ छह सौ पॉइंट पाँच सौ छह सौ पॉइंट निचले स्तरों से रिकवर हुआ है, तो एकदम परफेक्ट लेवल से घुमा है, तो आ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
यस सर, घुमा
जो हल्का फुल्का सपोर्ट या करेक्शन के बाद वहां पर पहुंचना चाहिए था वो पहुंच गया। दूसरी बात है कि चार दिनों से लगातार गिर रहे थे हम, हम मीन्स I mean अमेरिकी बाजार, तो उसके बाद एक Recovery तो बनती थी, वो Recovery होती हुई दिखी भी। तीसरी बात, bad news is good news, economy के लिए खराब खबर, मार्केट के लिए अच्छी खबर। शायद अमेरिकी बाजार ये सोचकर चल रहे हैं। बेरोजगारी के आंकड़े जो साढ़े तीन लाख से बढ़कर तीन लाख सत्तर हजार आए हैं, अनुमान तीन लाख साठ हजार का था, तो आ, शायद बाजार इस वक्त ये देखना चाहते हैं कि वाकई में जो ब्याज दरें बढ़ रही हैं, जो महंगाई को काबू में करने की कोशिश जो फेड की हो रही है, उसका असर डेटा पे दिख रहा है क्या, और वो दिखा। तो, माफ कीजिए, तीन लाख सत्तर नहीं, पौने तीन, थ्री पॉइंट सेवन परसेंट में जो ये दर आई है बेरोजगारी की, आ, वो, वो बढ़िया है। तो मेरे ख्याल से उन नंबर्स पर बाजार ने रिएक्शन दिया कि चलो फाइनली फेड के कुछ करने का असर तो दिख रहा है, नहीं तो अब तक फेड भी फ्रस्ट्रेटेड है, जो जेरोमी पावेल साहब का फ्रस्ट्रेशन पूरा दिखा प्रेस कॉन्फ्रेंस में, <laughs> है ना।
यस एब्सोल्युटली, हाँ
कुछ न कुछ ऐसे पत्रकार हर देश में होते हैं <laughs> जो जो बुलवा ही लेते हैं, <laughs> जो कहना ना चाहे आदमी।
हाँ, कर लेते हैं काम, हाँ एग्जैक्टली, वो ही निकल कर आया उस दिन।
हाँ, मतलब वो निकल कर आए तो वो भड़क गए और उसका असर अमेरिकी बाजारों पर दिखा भी, लेकिन फाइनली ठीक है, कुछ नंबर्स में दिखा तो I think वो बाकी फैक्टर्स में दीप देखिए, डॉलर इंडेक्स आपका 111 के आसपास कंफर्टेबल है, कच्चा तेल सतानवे के डॉलर के आसपास थोड़ा सा ऊपर की तरफ जरूर है, लेकिन ठीक है, सर्दियों में इतना तो बढ़ना ही है।
जी,
नेचुरल गैस के दाम देखिए आप जो तेजी से बढ़े हैं, सो सर्दियों में तो एनर्जी की डिमांड बढ़नी बढ़नी है, और यूरोप में अब फुल फ्लेज सर्दियां शुरू हो रही है, तो हम बात कर भी रहे थे कि एनर्जी के दाम सर्दियों में बढ़ने ही बढ़े।
एक महीने, हम्म yes sir,
और दूसरा बॉन्ड यील्ड चार परसेंट के आसपास है, तो बाकी फैक्टर्स स्टेबल है और अमेरिकी बाजारों में जो तेजी हुई उसे हम सेलिब्रेट करेंगे। हम बंद हुए तो डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर थे डाउ फ्यूचर्स, पचहत्तर पॉइंट nasdaq फ्यूचर्स ऊपर थे, उसके मुकाबले में हम काफी बेहतर बंद हुए अमेरिका में, सो उसका असर आज दिखेगा।
यस सर,
और डॉलर डाउ फ्यूचर्स भी दीप आप देखिए डेढ़ सौ पौने दो सौ पॉइंट जो नीचे था वहां से रिकवर होकर मुश्किल से पचास पचहत्तर पॉइंट नीचे है, तो डाउ फ्यूचर्स भी काफी Recovery दिखा रहे हैं। व्यू तेजी का रखना चाहिए अमेरिकी बाजारों पर भी और हमारे बाजारों पर भी।
okay,
America में भी अभी इतना अब अब जो पिछले हफ्ते जितना हो गया करेक्शन, चार हफ्तों के बाद मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते थोड़ा सा
हाँ, वीकली गिरावट आई,
वीकली गिरावट दिखी है, so I think we are good.
Very good.
हाँ।
एक वो कंसोलिडेशन होना था वो हो गया वहां पर। अच्छा।